Hello students, welcome to Magnet Brains. आज जो हम अपना पार्ट लेकर आए हैं उस पार्ट का नाम है रजनी। ये रचित है मनु भंडारी जी द्वारा। तो ये एक क्या कहते हैं रजत पट पर प्रकाशित की गई धारावाहिक सीरियल था। इन्होंने पूरी एक बुक लिखी थी, उसी के ऊपर धारावाहिक भी बने थे, यानी कि एपिसोड्स वाइज जो है एक सीरियल बना था रजनी। मनु भंडारी जी ने ये पूरा एक सीक्वेंस में एक उपन्यास लिखा था, उसी की है ये ये पूरी कवि जो है उसी में से एक हमारे सामने जो है घटना निकाल कर रखी गई है, एक कहानी हमारे सामने प्रस्तुत की। हर कहानी में कुछ ना कुछ ऐसा होता है जो हमें कुछ सीखने के लिए मजबूर करता था। तो ऐसी ही ये कहानी यहाँ पर शिक्षा को व्यवसाय बना रहा ट्यूशन जो है उस पर इस समस्या को सामने उजागर किया है। तो इसमें एक मेन कैरेक्टर होती थी लेडी जो हर जो किसी समस्या पर उस पर लड़ना शुरू कर देती थी हर एक तरीके से, उसका नाम था रजनी। तो उसी का इस उसी का नाम रखा गया है, इस पार्ट का नाम भी रजनी। चलिए देखते हैं, पार्ट शुरू करते हैं। पटकथा यानी पट या स्क्रीन में लिखी गई वह कथा रजत पट अर्थात फिल्म के स्क्रीन के लिए भी हो सकती है। तो पटकथा मतलब जो स्क्रीन के लिए लिखी जाती है और टेलीविजन के लिए भी। मूल बात यह है कि जिस तरह मंच पर खेलने के लिए नाटक लिखे जाते हैं उसी तरह कैमरे में फिल्माए जाने के लिए पटकथा भी लिखी जाती है। तो जिस तरह से एकांकी लिखे जाते हैं, एकांकी जिस पे स्टेज प्ले होते हैं, उसी तरीके से पटकथा लिखी जाती है। मतलब उसमें भी संवाद लिखे जाते हैं, इनमें भी संवाद होते हैं। कोई भी लेखक अन्य किसी विधा में लेखन करके उतने लोगों तक अपनी बात नहीं पहुंचा सकता जितना ही पटकथा लेखन द्वारा। तो कोई भी लेखक किसी भी विधा में पहुंचा ले, ज्यादा पाठक तक अब नहीं पहुंच पाता, लेकिन पटकथा लेखन द्वारा वो ज्यादा से ज्यादा पाठकों तक पहुंच पाता है, क्योंकि उसकी बात स्क्रीन के जरिए उन तक पहुंचती है। इसका कारण यह है कि पटकथा शूट होने के बाद धारावाहिक या फिल्म के रूप में लाखों करोड़ों दर्शकों तक पहुंच जाती है। इसी कारण पटकथा लेखन की ओर लेखकों का रुझान हुआ। यहाँ मनु भंडारी द्वारा लिखित रजनी धारावाहिक की कड़ी दी जा रही है, मतलब सिर्फ एक एपिसोड हमारे सामने प्रस्तुत की। यह नाटक 20वीं सदी के 90 दशक का बहुचर्चित टीवी ही धारावाहिक रहा है। मतलब 90 के दशक में ये टीवी पर एपिसोड वाइज एक धारावाहिक जो है सीरियल के तौर पर आया था ये रजनी नाटक। यह वह समय था जब हम लोग और बुनियाद जैसे सोप ओपेरा दूरदर्शन का भविष्य गढ़ रहे थे। तो जिस समय नए नए धारावाहिक शुरू हुए थे, बुनियाद, हम लोग, ये सब आते थे, उसी समय के बाद से ये शुरू हुआ था। वासु चटर्जी के निर्देशन में बने इस धारावाहिक की हर कड़ी स्वयं में स्वतंत्र और मुकम्मल होती थी और उन्हें आपस में गुथने वाली सूत्र रजनी थी। अब इसमें क्या होता था, हर कड़ी अपने आप पे पूरी हो जाती थी, मतलब एक एक समस्या खड़ी होती थी और उस एपिसोड के अंत तक वो समस्या सॉल्व हो जाती थी। मगर एक कड़ी दूसरे से जुड़े, इसमें सिर्फ एक कॉमन पात्र रहता था, उसके करेक्टर, जैसे रजनी है, रजनी है ये सभी में कॉमन रहती थी, मगर समस्या जिस एपिसोड में शुरू होती थी उसी एपिसोड में ये समस्या खत्म भी हो जाती थी। हर कड़ी में यह जुझारू और इंसाफ पसंद स्त्री पात्र किसी ना किसी सामाजिक राजनीतिक समस्या से जूझती नजर आती थी। यहाँ रजनी धारावाहिक की जो कड़ी दी जा रही है वो व्यवसाय बनती शिक्षा की समस्या की ओर समाज का ध्यान खींचती है। तो वो हर समस्या पे लेके आती थी, लेकिन जो कड़ी अभी हमारे सामने प्रस्तुत करी जा रही है, यहाँ पर हमारी पुस्तक में दी गई है, वो कड़ी क्या है? वो कड़ी है एक शिक्षा जो व्यवसाय बनती जा रही है उसके ऊपर है। तो इसमें अब जैसे पहला दृश्य है, अब उसमें चलता है ना, जैसे किसी के घर में है, फिर कहीं बाहर गार्डन में है, तो उसी तरीके से ये जो पहला दृश्य है वो क्या है, स्थान है लीला का घर। एक महिला है, उसका घर है। रजनी लीला के घर जाती है तथा उससे बाजार चलने को कहती है। लीला उसे बताती है कि अमित का आज रिजल्ट आ रहा है। रजनी उसे मिठाई तैयार रखने को कहती है क्योंकि अमित बहुत होशियार है। अमित के लिए रजनी आंटी हीरो है। तभी अमित स्कूल से आता है, उसका चेहरा उतरा हुआ है। वह रिपोर्ट कार्ड मां की तरफ फेंकते हुए कहता है, मैंने पहले ही गणित में ट्यूशन लगवाने को कहा था। अब क्या हुआ, जो पहला दृश्य है वो रजनी की जानकार स्त्री है लीला, उसके उसके घर का है। रजनी उनके घर जाती है और बोलती है कि चलो हम लोग बाजार चलते हैं, लेकिन वो बोलती है कि नहीं, आज अमित का रिजल्ट आ रहा है, थोड़ी देर हम लोग रुकते हैं, अमित आता होगा। ये लोग आपस में बात, तो वो रजनी बोलती है कि ठीक है मिठाई तैयार रखो, क्योंकि अमित तो बहुत ही पढ़ने में अच्छा है और जाहिर सी बात है कि वो अच्छे नंबर लेकर ही आएगा। और अमित के लिए रजनी आंटी एकदम हीरो है क्योंकि हर समस्या का हल वो बहुत आसानी से निकाल देती है और उसको भाई उसका ध्यान भी रखती है, उसको समझती जानती भी, इसलिए उसके लिए वो हीरो है। अब इतने में ही अमित आता है और बहुत गुस्से में कार्ड जो है वो माँ की तरफ फेंकते हुए बोलता है कि मैंने पहले ही कहा था कि गणित का ट्यूशन लगवा दो, मतलब मैथ्स का मेरे को एक ट्यूशन लगवा दो। ट्यूशन ना करने की वजह से उसे केवल बहत्तर अंक मिले। लीला कहती है कि तूने सारे सवाल ठीक किए थे, तुझे पंचानवे नंबर जरूर मिलने थे। रजनी कार्ड देखती है, दूसरे विषयों में छियासी, अस्सी, अट्ठासी, बयासी, नब्बे अंक मिले हैं। तो अब क्या हुआ कि वो बोलता है कि मैंने बोला था कि मैथ में ट्यूशन लगा दो, सिर्फ बहत्तर यानी कि सेवेंटी टू अंक नंबर ही मिले हैं। तो बोलता कि तुमने तो सारे सारे सवाल अच्छे किए थे, फिर तुमको इतने कम नंबर क्यों मिले? तो रजनी कार्ड उठाती है तो देखती है सभी में नाइन एटीज से ऊपर नंबर है, सिर्फ मैथ्स में इतने कम नंबर क्यों है?
सबसे कम गणित में मिले। अमित गुस्से व दुख से कहता है कि सर ने बार बार ट्यूशन की चेतावनी देते थे तथा ना करने का परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहने की चेतावनी देते थे। मतलब सर बार बार कहते थे कि ट्यूशन लगाओ, नहीं तो बाद में तुम्हें इसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। लीला इसे अंधेर गर्दी कहती। लीला कहती है ये तो बहुत गलत बात है। रजनी अमित को तसल्ली देती है तथा सारी बातों की जांच करती है। उसे पता चलता है कि मिस्टर पाठक उसे गणित पढ़ाते हैं, वे हर बच्चे को ट्यूशन लेने के लिए कहते हैं। अमित ने हाफ ईयरली के छियानवे नंबर लिए लिए थे। तो अब उन्होंने बताया कि जो अमित के जो मास्टर हैं मिस्टर पाठक, जो मैथ पढ़ाते हैं, वो सभी बच्चों को ट्यूशन देते हैं। अब वो देखती है कि पिछले में कितने नंबर मिले थे, तो उसे हाफ ईयरली में कितने मिले थे, उसको छियानबे यानी कि 96 मिले थे। अध्यापक ने फिर भी उसे ट्यूशन रखने का आग्रह किया, मतलब उसे 96 नंबर मिले, लेकिन तब भी टीचर ने बोला कि तुम्हें जो है ट्यूशन लेना चाहिए। अमित अपनी मां पर इसका दोषारोपण किया। रजनी उसे समझाती है कि उसे अध्यापक से लड़ना चाहिए, ये सारी बदमाशी उसकी है। अब अमित अपनी मां से झगड़ रहा था कि तुमने ट्यूशन नहीं लगाया, तो रजनी समझाती है कि इसमें गलती टीचर की है, मां की नहीं है, तुम्हें टीचर से बात करनी चाहिए और टीचर की बदमाशी है सारी। रजनी अमित को कहती है कि वह कल उसके स्कूल जाकर सर से मिलेगी। अमित डरकर उन्हें जाने से रोकता है। रजनी उसे डांटती है तथा अगले दिन स्कूल जाने का संकल्प लेती है। अब रजनी कहती है कि मैं अगले दिन स्कूल जाऊंगी और टीचर से मिलूंगी। तो भाई वो डर जाता है अमित की नहीं आप नहीं जाएंगी। तो रजनी उसे डांटती है, कहती कि नहीं, हमें ऐसे डर के नहीं रहना चाहिए, और संकल्प लेती है, मतलब निश्चय करती है कि वो कल स्कूल जरूर जाएगी। अब यहां से ये पहला दृश्य खत्म हो गया। अब दूसरा दृश्य आया। दूसरा दृश्य क्या था? स्थान हेडमास्टर का कमरा। अब स्कूल पहुंच जाती है, कहां पहुंचती है? हेडमास्टर के पास में। रजनी अमित के स्कूल के हेडमास्टर से मिलने गई। उसने अमित सक्सेना को गणित की कॉपी देखने की अनुमति मांगी। उसने कहा कि मैं अमित सक्सेना की जो मैथ्स की कॉपी है उसे देखना चाहती हूँ। हेडमास्टर ने वार्षिक परीक्षा की कॉपियां दिखाने में असमर्थता दिखाई। उन्हें कहा कि हम वार्षिक परीक्षा की कॉपियां नहीं दिखाते हैं। रजनी कहती है कि अमित ने मैथ्स में पूरा पेपर ठीक किया था, परंतु उसे केवल बहत्तर अंक मिले हैं। वह देखना चाहती है कि गलती किसकी है। तो उसने बोला कि उसने सारा पेपर सही किया था और उसे सिर्फ बहत्तर अंक मिले, तो वो यहाँ सिर्फ जांच करना चाहती है कि गलती किसकी है, अमित की है या किसी और की। हेडमास्टर फिर भी कॉपी ना दिखाने पर अड़ा रहता है और अमित को ही दोषी बताता है। तो वो बोलता है कि हम तो कॉपी नहीं दिखाएंगे, गलती जरूर ही अमित की रही होगी। रजनी कहती है कि अमित के पिछले रिजल्ट बहुत बढ़िया हैं, इस बार उसके नंबर किस बात के लिए काटे गए हैं। हेडमास्टर नियमों की दुहाई देते हैं तो रजनी व्यंग करती है कि यहाँ होशियार बच्चों को भी ट्यूशन लेने के लिए मजबूर किया जाता है।
तो अब क्या है, वो बोलते हैं, वो बताते हैं कि नियम है कि हम नहीं कर सकते हैं उसको पहले। तो रजनी बोलती है कि पहले भी उसे अच्छे नंबर मिले हैं तो अभी क्यों काटे गए हैं? तो बोलते हैं कि हम नहीं दिखा सकते। तो फिर ये रजनी बोलती है, व्यंग करती है कि इस स्कूल में तो जो बच्चे अच्छे हैं उनको भी ट्यूशन लेने के लिए मजबूर किया जाता है। हेडमास्टर ट्यूशन को टीचर्स व स्टूडेंट्स का आपसी मामला बताता है और वे इनसे अलग रहते हैं। तो उसी हेडमास्टर ने बोला कि ये ट्यूशन लेना या ना लेना या जो भी है, ये टीचर्स और स्टूडेंट्स का आपसी मामला है, मेरे को इससे कोई मतलब नहीं, मैं इससे अलग व्यक्ति हूँ। तो वो उसको बिल्कुल इन सब चीजों से अलग कर लेता है। रजनी उसे कुर्सी छोड़ने के लिए कहती है ताकि ट्यूशन के काले धंधे को रोका जा सके। हेडमास्टर आग बबूला होकर रजनी को वहां से चले जाने के लिए कहता है। तो रजनी बहुत गुस्से में आ जाती है, तो बोलती है कि आपको अपनी कुर्सी छोड़ देनी चाहिए, ये जो काला धंधा इसे प्रकाश में लाइए, नहीं तो कुर्सी छोड़ दीजिए। जब रजनी ऐसे बोलती है तो हेडमास्टर बहुत गुस्सा हो जाता है और रजनी को कहता है कि आप जो है रूम से बाहर चले जाइए। अब यहां पर होता है तीसरा दृश्य, यानी कि थर्ड जो सीन लगता है वो क्या है, स्थान रजनी का घर। अब ये जगह है क्या, रजनी का खुद का घर। शाम के समय रजनी का के पति घर आते हैं, वह उसके लिए चाय लाती है, फिर उन्हें अपने काम के बारे में बताती है। पति है उनके घर आते चाय वाय देती है, फिर बताती है कि क्या किया उसने। इस पर रवि उसे समझाते हैं कि टीचर ट्यूशन करे या धंधा, तुम्हें क्या परेशानी है, तुम्हारा बेटा तो अभी पढ़ने नहीं जा रहा। इस बात पर रजनी भड़क जाती है और कहती है कि अमित के लिए आवाज क्यों नहीं उठानी चाहिए, अन्याय करने वाले से अधिक दोषी अन्याय सहने वाला होता है, तुम्हारे जैसे लोगों के कारण इस देश में कुछ नहीं हो सकता। तो अब वो बताती है कि मैंने ऐसा ऐसा किया कि मैं वो गलत था, उसके साथ गलत हुआ अमित के साथ। तो वो उसका पति बोलता है कि तुम अब ट्यूशन करे या धंधा, उससे क्या मतलब, तुम्हारा बेटा तो पढ़ने नहीं जा रहा। तो रजनी बहुत गुस्सा हो जाती है, कहती है अन्याय करने से ज्यादा अन्याय सहने वाला गलत होता है। अगर हम अन्याय सह रहे हैं तभी तो अन्याय वाला अन्याय करने वाला कर रहा है। तो इसलिए वो अपने पति से भी गुस्सा हो जाती है कि जो है ऐसा करने वालों के कारण ही देश जो है बर्बाद है। ये यहां से खत्म होता है। अब चौथा दृश्य आता है, फोर्थ सीन आ रहा है, क्या है, स्थान डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन का कार्यालय। अब सीधे कहां पहुंच गई, जो डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन के पास में। रजनी दफ्तर के बाहर बेंच पर बैठे बैठी अधिकारी से मिलने की प्रतीक्षा कर रही है, मतलब बैठी है और ऑफिस के बाहर है, वेट कर रही है। वह बेचैन हो रही है, प्रतीक्षा करते करते जब बहुत देर हो जाती है तो वह बड़बड़ाने लगती है। तभी एक आदमी आता है तथा स्लिप के नीचे पांच रुपए का नोट रख देता है।
अब क्या होता है कि वो बहुत गुस्से, बहुत देर से इंतजार कर रही थी तो गुस्सा आ रहा है, तो वो देखती है कि एक आदमी आता है तो जहां वो नाम की स्लिप रखी है जो अंदर जाती है उसी के नीचे वो पांच रुपए का नोट रख देता है। चपरासी उसे तुरंत अंदर भेज जाता है। जिस आदमी ने पांच रुपए का नोट रखा था उस आदमी को वो जो बाहर का चपरासी था उसने तुरंत अंदर भेज दिया। रजनी यह देखकर क्रोधित हो जाती है। फिर उसे यहाँ भ्रष्टाचार दिखता है, गलत दिखता है, तो फिर वो गुस्सा हो जाती है। वह चपरासी को धकेल कर अंदर चली जाती है। निदेशक उसे घंटी बजने पर अंदर आने की बात कहता है। जब उसे गुस्सा आता है तो चपरासी को धक्का देती है और अंदर चली जाती है। तो जो अंदर बैठे थे ऑफिसर वो बोलते हैं कि जब मैं घंटी बजाऊंगा, आपको बुलाऊंगा, तब आपको अंदर आना चाहिए, आप ऐसे अंदर नहीं आ सकते। रजनी उसे खरी खोटी सुनाती है। इस पर निदेशक उससे बात करता है। फिर वो रजनी पहले ही गुस्से थी तो बोलने लगती है, अच्छे से उसको लेक्चर सुनाने लगती है। तो फिर क्या होता है, फिर वो वो बोलता है कि अच्छा ठीक है मैं आपसे बात करता हूँ। वो ऑफिसर समझता है कि इनको तकलीफ है, गुस्से में है, तो ठीक है कि मैं आपसे बात करता हूँ। रजनी प्राइवेट स्कूलों और बोर्ड के आपसी संबंधों के बारे में जानकारी इकट्ठा कर रही है। निदेशक समझता है कि शायद वह कोई रिसर्च प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। तो वो क्या है, प्राइवेट स्कूलों के बारे में और क्या उसका गवर्नमेंट के साथ क्या जो बंधन वगैरह होता है सब, तो ये समझता है कि वो कोई रिसर्च कर रही है, इसीलिए ये सारी जानकारी लेने आई है। वह बताता है कि बोर्ड मान्यता प्राप्त प्राइवेट स्कूलों को 90% ग्रांट देता है। इस ग्रांट के बदले वो स्कूलों पर नियंत्रण रखते हैं। तो मतलब जो है ना, बोर्ड जो है वो क्या करता है, ग्रांट देता है, मतलब पैसे देता है, और इसी के बदले क्या करता है, वो स्कूलों पर नियंत्रण रखता है कि कुछ भी गलत नहीं होने पाए। स्कूलों के उसके नियम मानने होते हैं, मतलब जो भी बोर्ड नियम बनाएगा वो स्कूलों को मानना होगा। इस पर रजनी कहती कि प्राइवेट स्कूलों में ट्यूशन के धंधे के बारे में आपका क्या रवैया है। तो अब जो मेन मुद्दा था वो उस पर आती है कि जो ट्यूशन के धंधा हो रहा है उसके बारे में आपकी क्या सोच है। निदेशक कहता है कि इसमें धंधे जैसी कोई बात नहीं है। तो वो कहते हैं इसमें धंधे जैसी कोई बात ही नहीं है। कमजोर बच्चे के माँ बाप उसे ट्यूशन दिलाते हैं, क्योंकि भाई सही बात है, जो बच्चा कमजोर है तो वो ट्यूशन लेगा, तो इसमें कोई धंधे की बात नहीं होती। तो उनका यही कहना है कि जो बच्चे कमजोर हैं उनके माँ बाप उन्हें ट्यूशन पढ़वा देते हैं, यह कोई मजबूरी नहीं है। इस पर रजनी उसे बताती है कि होशियार बच्चों को भी ट्यूशन लेने के लिए मजबूर किया जाता है। तब वो बताती है कि ठीक है, जो बच्चे कमजोर हैं उनको ट्यूशन लेना तो सही है, लेकिन जो होशियार हैं उनको ट्यूशन लेना क्यों जरूरी है। उनको मजबूर किया जा रहा है कि आप ट्यूशन लीजिए। हेडमास्टर ऐसे टीचर के खिलाफ एक्शन लेने से परहेज करता है, और जब हेडमास्टर से शिकायत करी जा रही है तो वो ऐसे टीचर्स के साथ के खिलाफ जो है कोई एक्शन नहीं ले रहा है। क्या आपको ऐसे रैकेट बंद करने के लिए दखलंदाजी नहीं करनी चाहिए? तो बोलती है कि आप अगर आपको आप ऐसा कुछ धंधा चल रहा है जहां पर पैसे ऐंठे जा रहे हैं पेरेंट्स से, तो क्या आपको ये सब चीजें बंद करने के लिए कोई एक्शन नहीं लेना चाहिए?
इस पर निदेशक कहता है कि आज तक कोई शिकायत नहीं आई। रजनी व्यंग करती है कि बिना शिकायत के आपको कोई जानकारी नहीं होती। निदेशक अपनी व्यवस्था का तर्क देते हैं, व्यस्तता का तर्क देते हैं, तो रजनी से कहती है कि मैं आपके पास शिकायतों की ढेर लगवाती हूँ। तो वो निदेशक क्या बोलते हैं कि मेरे पास अभी तक कोई ऐसी शिकायत ही नहीं आई कि बच्चा मेरा होशियार है और फोर्स किया जा रहा है कि ट्यूशन लगाइए। तो वो बोलते हैं कि फिर वो आ, मतलब एक तंज करते हुए बोलती है, एक टॉन्ट करते हुए बोलती है, जैसे लगता है कि अगर आपके पास शिकायत नहीं आएगी तो आपको क्या पता नहीं चलेगा। तो कहती है आप परेशान नहीं हुई, मैं आपके पास में शिकायतों का ढेर लगा देती हूँ। तो वो गुस्से में वहां से निकल जाती है। अब क्या आता है पांचवां दृश्य। पांचवां दृश्य अब कहां सेटअप हो रहा है? अखबार का कार्यालय। मतलब अब वो कहां पहुंच गए? न्यूज़पेपर में। न्यूज़पेपर में न्यूज छपवाने के लिए पहुंच गए। रजनी संपादक के पास जाती है। संपादक उसके कार्य की प्रशंसा करता है और कहता है कि आपने ट्यूशन के विरोध में बाकायदा एक आंदोलन खड़ा कर दिया है, यह जरूरी है। रजनी जोश में कहती है कि आप हमारा साथ दीजिए तथा इसे अपने समाचार में स्थान दें। तो क्या है, वो पूरा एक क्या कहते हैं, लिख के लेकर गई थी वहां पे छपवाने के लिए एक आंदोलन, ताकि जिसको जिसको प्रॉब्लम है वो शिकायत करे। तो वो बोलती है कि आप हमारी सहायता करिए तो हम इस समस्या को जड़ से हटा सकेंगे। इससे यह थोड़े लोगों की बात नहीं रह जाती। मतलब अगर हम करेंगे तो ये थोड़े लोगों की बात नहीं, अगर हम इसको छापेंगे तो बहुत से लोग ऐसे हमारे सामने आएंगे। इससे अनेक अभिभावकों को राहत मिलेगी तथा बच्चों का भविष्य संवर जाएगा। और अगर ये सॉल्व हो जाती है तो बहुत से जो पेरेंट्स हैं उनको प्रॉब्लम भी नहीं होगी, भाई एक्स्ट्रा पैसे नहीं देने पड़ेंगे और बहुत से बच्चों के भविष्य भी संवरेंगे। संपादक रजनी की भावनाएं समझकर साथ देने का वादा करता है। उनसे सारी बातें नोट की तथा एक समाचार भिजवाया। संपादक कहता है कि बिल्कुल हम आपका साथ देंगे। उसने सब कुछ नोट किया, फिर एक नोट भिजवाया, नोट मतलब लिख के भिजवाया। रजनी उसे बताती है कि 25 तारीख को पेरेंट्स की मीटिंग की जा रही है, वे यह सूचना अखबार में जरूर दे दे तो सब लोगों की को सूचना मिल जाएगी। तो उन्होंने बोला कि इसमें आप ये बता दीजिए कि 25 तारीख को एक मीटिंग की जाएगी जिसमें इस समस्या पर जो है वार्तालाप किया जाएगा, तो ज्यादा से ज्यादा पेरेंट्स तक पहुंचेगी तो वो ज्यादा से ज्यादा पेरेंट्स अपनी समस्या लेकर उस मीटिंग में उपस्थित होंगे। इस, इस खबर को आप अपने अखबार में छपवा दीजिए। अब छठा दृश्य लगता है। संपादक के ऑफिस के बाद अब कहां छठा दृश्य लगा है? बैठक स्थल, मतलब जहां पर 25 तारीख को मीटिंग होनी थी वो जगह का जो है वो सीन लगता है। क्या है? एक हॉल में पेरेंट्स की मीटिंग चल रही है, बाहर बैनर लगा हुआ है, काफी लोग आ रहे हैं, अंदर हॉल भरा हुआ है।
प्रेस के लोग आते हैं, रजनी जोश में संबोधित कर रही है, आपकी उपस्थिति से हमारी मंजिल शीघ्र मिल जाएगी। तो हॉल है, लोगों से भरा हुआ है, लोग आ रहे हैं, प्रेस वाले लोग भी हैं, सब है, और यहाँ पर रजनी बोल रही है। रजनी बोल रही है कि अगर आप लोग सहयोग देंगे तो हमारी जो मंजिल है उस तक हम जल्द से जल्द पहुंच जाएंगे। कुछ बच्चों को ट्यूशन जरूरी है क्योंकि कुछ माएं पढ़ा नहीं सकती, तो कुछ बच्चों को जरूरी क्योंकि माताएं इतनी पढ़ी नहीं है। कुछ पिता घर में काम में मदद जरूरी नहीं समझते। कुछ ऐसे हैं भाई माएं घर में इतनी व्यस्त रहती हैं क्योंकि कुछ लोग घर के कामों में हाथ बटाना जरूरी नहीं समझते। टीचर्स के एक प्रतिनिधि ने बताया कि उन्हें कम वेतन मिलता है। अब वहां उन्होंने ये बताया कि हमको तो कम वेतन मिलता है इसलिए ये करते हैं, अतः उन्हें ट्यूशन करना पड़ता है। कम वेतन मिलता है तो ट्यूशन हमें लेना पड़ता है। कई जगह कम वेतन देकर अधिक वेतन पर दस्तखत कराए जाते हैं, मतलब कम वेतन दिया जा रहा है और ज्यादा वेतन पर सिग्नेचर लिए जा रहे हैं। इस पर हमारा कहना है कि वे संगठित होकर आंदोलन चलाएं तथा अन्याय का पर्दाफाश करें। तो इस पर रजनी कहती है आपको संगठित होना है और उस पर एक आंदोलन चलाना है ताकि ये जो गलत कार्य हो रहा है इसका पर्दाफाश हो सके। हम यह नियम बनाएं कि स्कूल का टीचर अपने स्कूल के बच्चों का ट्यूशन नहीं करेगा। कहने का मतलब ये नियम हमको बनाना होगा कि हम जहां पढ़ा रहे हैं उस स्कूल के बच्चों का ट्यूशन हम नहीं लेंगे, मगर दूसरे स्कूल के बच्चों को हम जरूर पढ़ा सकते हैं। इस नियम को तोड़ने वाले टीचर्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। मतलब अगर ये नियम बन जाएगा और अगर इस नियम को कोई तोड़ता है तो उसके ऊपर सख्त कार्रवाई होगी। इससे बच्चों के साथ जोर जबरदस्ती अपने आप बंद हो जाएगी। सभा के लोगों में इस बात का समर्थन किया, तो मतलब सभा के जितने लोग थे उन्होंने इस नियम का समर्थन किया कि ऐसा ही करना चाहिए। अब इसके बाद लगता है सातवां दृश्य। सातवां दृश्य क्या लगता है? स्थान रजनी का घर। अब रजनी का घर जहां एक सीन पहले भी लग चुका है, फिर से लग रहा है। क्या है? रजनी के पति अखबार पढ़ते हुए बताते हैं कि बोर्ड ने तुम्हारे प्रस्ताव को ज्यों का त्यों स्वीकार कर लिया है। मतलब बोर्ड, एजुकेशन बोर्ड ने ये बात स्वीकार कर ली है रजनी की। रजनी बहुत प्रसन्न होती है, पति भी उस पर गर्व करते हैं। तभी लीलाबेन, कांति भाई और अमित मिठाई लेकर वहां आ जाते हैं। तो पति बहुत प्रशंसा करते हैं, ये काम चल रहा होता है कि बोर्ड ने सारी बात मान ली है, और तभी वहां पे लीलाबेन और लीलाबेन के हस्बैंड कांति भाई और अमित, वो बच्चा जिसकी वजह से ये सारी समस्या खड़ी उजागर हुई थी, सामने आई थी, वो सभी आते हैं, खुश होते हैं, मिठाई लेकर आते हैं, क्योंकि अमित की प्रॉब्लम उसको न मार्क्स अच्छे मिल गए थे, इस वजह से सभी बहुत खुश थे। तो ये एक पूरी कड़ी हमारी एक समस्या के साथ शुरू हुई और सुखद अंत के साथ शुरू हुई। इस तरीके से जो है ये पूरी पटकथा लिखी गई थी। ये बहुत से धारावाहिकों में अलग-अलग समस्याओं के साथ उजागर करी थी। बहुत ही इंटरेस्टिंग जो धारावाहिक था, ये तो हमने भी देखा है, आप लोग भी देखिएगा, बहुत मजा आएगा इस धारावाहिक को देखने में।
अब इसके ऊपर जो आधारित प्रश्नोत्तर है वो हम अपने नेक्स्ट वीडियो में आपके सामने लेकर आएंगे। Thank you, bye bye.